है अग्याइज कैसे हो आप लोग आई हो आप सब बढ़िया होगे तो मैं भी बढ़िया हो तो आपको पहले ब्लोग में बोला था कि मैं आप रहा करूंगा सब्रे नहीं हो सकते क्योंकि कि मौसम थोड़ा खुराब यह तो उस बज़े सब रही हो सकता है तो दिखाने का मतलब कि मैं आपको आपको थोड़ा काम कर रहा हो तो दिखाऊंगा क्या कर रहा हो तो बने दे वीडियू पूर आपको दिखातों देखते रहेuchen तो गाईज आप लोग देख सकते हैं मैं आज शेव की जो ये सूखने वाला पौजा तो मैं इसको थोड़ा बहुत खोल के दवाई डालूँगा देखोंगा जड़ क्या है कैसा है तो मैं आपको दिखाऊंगा तो देखते रही है आप थोड़ा सा पौदे को खोलते हैं तो गाल मिट्टी है उस बज़े से भी हो सकता है कि जड़ सरने का कारण तो आप लोग देखते रहे वीडियो कर दो कि आप लोग देख सकते हैं इसके जड़ सड़ चुके हैं तो उस बज़े से यह सूख रह पेर तो आप लोग देख सकते हो इतना यहां देख सकते हैं आप लोग शेव का जड़ सुक चुक चुक आए और इस बज़े से यह सूख रहा है तो इतना बड़ा शेव है इस बज़े सुख रही अब इसमें थोड़ा बहुत दवाय डालना पड़ना उसके बाद यह थोड़ा हो सकता है कामियाब नहीं तो यह मुश्किल है तो देख सकते हैं आप लोग कंडिशन खराब है शेव का देख सकते हैं आप लोग यह देखो पुरा शर्चुका है तो आप लोग देख रहे होने कि इस शर्चुका है तो इसका अब उठना बहुत मुश्किल है पेड़ का तो यह डाले के थोड़ी देर में करें शर्चस का हैं कि मिर हैं दोते को दिखाते को थोड़ी देर में होगा जाग दोग देख सकते हैं में दागी ना रहा हो तो ये शेटी जड़ की दवाई है तो आप लोग देख सकते हैं तो मैं थोड़ा बहुत ट्रेंजिंग कर रहा हूं शेट का कि देख सकते हैं अब इसको मिक्स करते हैं तो चलते हैं डालते हैं इसको जड़ पे अब देख सकते हैं तरह टाला जाता है आप लोग कर दिया है तो अब थोड़ा सा घंस काटने वह तो आपको दिखाते हैं घंस कारते बदेख सकते आप आप कार्टे हैं हम क्या स्पीर में कार्टे देख सकते हैं तुआंए तुआंए ऩस्टगे शैओ आपको घुटा में मुऻकी पिरम देख सकते हैं मुद तध्ते हैं कौवास आम लेतल के रहते हैं तो यहां से यहां से इसना सारा कार रहे हैं आपको सब कुछ आज का ब्लोग शूट कर दिया है तो आप लोग बने रहे वीडियो पर तो आज के लिए सब कुछ मैंने अपलूट कर दिया है तो मिलते नेक्स्ट ब्लोग पर और मेरा यूटूब चैनल सस्क्राइबर और लाइक शेयर करना ना भूले और आज के लिए बस इतना ही तब के लिए बाए बाए